Students, good morning. Class fourth Hindi second twenty chapter first lecture. बेटा ये कहानी लेखन है, चैप्टर का नेम है कहानी लेखन। अब आप एक कहानी पढ़ेंगे, मेहनत का फल। बच्चे अपनी दादी और नानी से कहानी सुनते हैं। बेटा बच्चों को कहानी सुनना बहुत अच्छा लगता है। चलिए आज आपको एक कहानी सुनाती हूँ, मेहनत का फल। आपने आलसी टिड्डे और मेहनती चींटियों की कहानी सुनी पढ़ी होगी। आलसी तो और भी प्राणी होते हैं, मेहनती प्राणी भी होते हैं जो मेहनत करते हैं। बेटा ऐसे ही एक आलसी चूहे और मेहनती गिलहरी की कहानी पढ़ें। एक था चूहा और बेटा एक थी गिलहरी। दोनों में बहुत दोस्ती थी। चूहा आलसी था जबकि गिलहरी दिन रात काम में जुटी रहती थी। एक दिन गिलहरी चूहे से बोली, भैया बरसात का मौसम आने वाला है, कुछ भोजन तो जमा कर लो। अरे देखा जाएगा। कौन कहता है बेटा? चूहा लापरवाही से कहता है, मेरा काम तो तुम्हें समझना था, मेरा काम तो तुम्हें समझाना था, आगे तुम्हारी इच्छा। गिलहरी ने कहा। बरसात के दिन आ गए, चारों ओर पानी ही पानी था और चूहे के बिल में पानी भर गया था। उसे खाने के लिए भी कुछ नहीं मिल रहा था। वो एक पेड़ की कोटर में घुस गया। वो भूख से तड़प रहा था। उसने खरगोश से खाने को कुछ मांगा तो खरगोश बोला, बरसात का मौसम है, अगर खाना तुम्हें दे दूंगा तो मैं क्या खाऊंगा। भूखे चूहे ने में बाहर निकलकर भोजन ढूंढने की ताकत नहीं थी। तब गिलहरी को इस बारे में पता चला तो वो मूंगफली के कुछ दाने लेकर कोटर में पहुंची। वो चूहे को दाने खिलाते हुए बोली, भाई मैंने तो पहले ही कहा था अगर कुछ मेहनत कर लो, लेकिन तुम नहीं माने। बहन अब मैं भी मेहनती बनूंगा। ये कहकर चूहे ने मूंगफली के दाने खाकर अपनी भूख मिटा ली। सच ही कहा है, मित्र की सलाह माननी चाहिए और समय रहते मेहनत करनी चाहिए। बेटा अब ये कहानी फिनिश होती है। अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। आप लोग अपना होमवर्क नोट कीजिए। होमवर्क में आप ये कहानी अपनी नोटबुक पे लिखेंगे। बेटा इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमें ये शिक्षा मिलती है इस कहानी से कि हमें हमेशा अपने से बड़ों की बात या अपने दोस्त की बात ज़रूर माननी चाहिए और हमें हमेशा मेहनत करना चाहिए। मेहनत का फल मीठा होता है, इसीलिए चैप्टर का इसका नाम कहानी का रखा गया है बेटा, मेहनत का फल। ठीक है, अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class.